नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। वाइब्रेंट गुजरात में mukesh ambani ने की pm modi की खुलकर तारीफ, बोले मोदी देश के सबसे सफल प्रधानमंत्री। तो लंदन से राजनाथ सिंह चीन पर बरसे। मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का आखिरी बजट 1 फरवरी को होगा पेश। 31 जनवरी से शुरू हो रहा बजट सत्र 9 फरवरी को खत्म होने की उम्मीद। राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का न्योता ठुकराने पर घिरी Congress पार्टी, Congress के नेताओं ने ही कर दिया विरोध, BJP ने बोला हमला, इंडिया गठबंधन में भी दरार। कैश फॉर क्वेरी मामले में बड़ी अपडेट, mahua moitra के खिलाफ FIR दर्ज करने की तैयारी में CBI, लोकसभा सचिवालय से मांगी ethics committee की रिपोर्ट। Maharashtra में Shinde समेत 16 की विधायकी बरकरार, फैसले को लेकर स्पीकर पर बरसे uddhav thackerey, कहा लोकतंत्र की हत्या है फैसला, सुप्रीम कोर्ट जाने की तैयारी। खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात भारत के उभरते ताकत की। अब विश्व के बड़े-बड़े देश भारत का लोहा मान रहा है और pm modi के मुरीद हो रहे हैं। तो वहीं वाइब्रेंट गुजरात 2024 के उद्घाटन समारोह के मौके पर खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अहमदाबाद पहुंचे और हर बार की तरह देश विदेश के उद्योगपतियों का जमावड़ा यहां लगा हुआ है। उद्घाटन सत्र के दौरान रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन और अरबपति उद्योगपति mukesh ambani ने pm modi की खुलकर तारीफ की है। उन्होंने pm modi को देश के इतिहास का सबसे सफल प्रधानमंत्री करार दिया। इसी के साथ राज्य में निवेश को लेकर भी कई घोषणाएं की हैं। साथ ही दूसरी तरफ ब्रिटेन दौरे पर पहुंचे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि अब चीन भी भारत की वैश्विक आर्थिक और रणनीतिक ताकत को मानता है। एक तरफ राजनाथ सिंह का हमला चीन पर, दूसरी तरफ भारत में बड़े-बड़े उद्योगपति भी ये मान रहे हैं कि pm modi ही सबसे बेहतर प्रधानमंत्री।
देखिए, यही तो है न्यू इंडिया। पिछले कुछ सालों में भारत ने चीन को जिस तरह से मुंहतोड़ जवाब दिया है, ये हिम्मत तो अमेरिका भी नहीं कर पाता, रूस नहीं कर पाता, यूके नहीं कर पाता, फ्रांस, विश्व शक्तियां चीन से आंख में आंख डालकर बात नहीं कर पाती। ये हिंदुस्तान कर रहा है, हिंदुस्तान रास्ता दिखाता है। जब मन आता है रिश्ते खराब होते हैं, ऐप्स बैन कर दिए जाते हैं, तमाम सरकारी ठेके से उनको बाहर कर दिया जाता है। और हर, आप ये समझिए, हर इंटरनेशनल फोरा पे इंडियन डिप्लोमेट्स, मंत्री, विदेश मंत्री चाइना को सही कायदे तरीके से खरी खोटी सुनाते हैं। तो ये हिंदुस्तान का बदला हुआ चरित्र है। और वो किस लिए? वो इसलिए कि हिंदुस्तान में इस वक्त जो प्रधानमंत्री हैं वो नेशनल इंटरेस्ट के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। इसलिए हिंदुस्तान की सरकार चीन के साथ आंख में आंख डालकर न सिर्फ बात करती है बल्कि खरी खोटी सुनाने का ताकत रखती है। और यही वजह है कि हिंदुस्तान का ये जो बदला हुआ रूप है, ऐसे नहीं mukesh ambani ने कह दिया कि अब तक के सबसे बेस्ट प्राइम मिनिस्टर हिंदुस्तान के नरेंद्र मोदी हुए हैं। तो ये तो होना ही है। जब आप निष्कलंक हो, जब आप बिल्कुल सही रास्ते पे चल रहे हो, आपकी नीयत सही, आपकी नीति सही, तो खरी खरी बात तो करनी पड़ना ये तो लाजमी बनता है।
बिल्कुल, बढ़ते हैं आगे और बात अगली खबर की। चुनावी साल को देखते हुए बजट सत्र की तारीख भी सामने आ गई है। मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का ये आखिरी बजट होगा। संसद सत्र इस बार 31 जनवरी से शुरू होकर 9 फरवरी तक चलेगा। 1 फरवरी को ही अंतरिम बजट भी पेश किया जाएगा। ये मोदी सरकार के मौजूदा कार्यकाल का अंतिम बजट है और चुनावी बजट भी होगा। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू संसद के दोनों सदनों को इकतीस जनवरी को संबोधित करेंगी। इस बार का बजट आम चुनाव से ठीक पहले पेश किया जाना है। ऐसे में इस बार केंद्र सरकार की तरफ से कई बड़े-बड़े ऐलान किए जा सकते हैं। साथ ही यूसीसी पर भी सभी की नजर बनी हुई है। ये बजट सत्र कितना इंपॉर्टेंट है, क्या यूसीसी आएगा?
देखिए, ये आखिरी लोकसभा और संसद का ये सत्र होने वाला है। कई सारे काम बाकी हैं। क्या प्रधानमंत्री मोदी यूसीसी लेकर के आएंगे? क्योंकि ये एक ऐसा मसला है जो भारतीय जनता पार्टी के एजेंडे में रहा है। भारतीय जनता पार्टी जब से बनी है तब से तीन मुद्दों को लेकर के वो कहती आ रही कि हमें बहुमत दो, हमें बहुमत दो, हम ये तीन चीज करेंगे, राम मंदिर 370 हटाएंगे और यूसीसी लेकर के आएंगे। तो यूसीसी का ही नंबर बचता है। अगर सरकार ये तय करती है कि चूंकि ये Budget Session है, समय कितना है नहीं है, लेकिन फिर भी प्रधानमंत्री मोदी कब क्या फैसला ले लें, लोगों को चकमा दे दें, लोगों को चौंका दें, इसमें तो उनकी महारत है। तो क्या उसका इस्तेमाल हो सकता है? यह आखिरी मौका है इस सरकार के लिए कि आप वो काम कर सकते हैं। ये देखना होगा कि बजट में किस तरह से इसको, चुनावी महीना है, चुनावी साल है, तो वो तो उसमें मैंने ये तो टेकन फॉर ग्रांटेड ही लेना चाहिए कि बहुत सारी बड़े-बड़े घोषणाएं की जाएंगी, लोगों को फायदा पहुंचाया जाएगा। लेकिन लोगों की नज़र, आपने बिल्कुल सही कहा, यूसीसी के ऊपर है, क्योंकि ये सरकार के ये आखिरी संसद सत्र है।
बिल्कुल। अगली खबर में बात करते हैं प्राण प्रतिष्ठा का न्योता ठुकराने पर चारों तरफ से घिरी Congress पार्टी की। Congress ने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में जाने का न्योता अस्वीकार कर दिया है। उन्होंने फैसला किया है कि वो राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाएंगे, जिसके बाद Congress में ही आंतरिक कलह शुरू हो गया है और इसका विरोध भी किया जा रहा है। Congress के कई बड़े बड़े नेताओं ने इस फैसले पर आपत्ति जताई है, तो वहीं BJP ने भी Congress पार्टी पर जमकर हमला बोला है। BJP ने कहा Congress को बहिष्कार करने की आदत है। Congress ने जीएसटी, जी ट्वेंटी, कारगिल विजय, राष्ट्रपति भोज, राष्ट्रपति अभिभाषण, नई संसद का बहिष्कार किया। BJP ने कहा कि अब जनता Congress का बहिष्कार करने जा रही है। ये गांधी की नहीं, नेहरू की Congress है। वोट के खातिर Congress किसी भी हद तक जाने को तैयार है। क्या राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का न्योता ठुकराकर Congress पार्टी ने बड़ी गलती कर दी है?
बिल्कुल ऐसा लग ही रहा है कि गलती हो चुकी है। आपको पत्रकारों के बातों में आकर के आप बड़े-बड़े फैसले लोगे तो यही हाल होगा। गलत फैसला क्यों है? क्योंकि पार्टी के अंदर ही विरोध होने लग गया, इंडिया गठबंधन के अंदर विरोध होने लग गया। आपके कार्यकर्ता सोशल मीडिया पे किस तरह की बातें कर रहे हैं उनको मालूम होना चाहिए। जो लोग कल तक Congress पार्टी का बखान करते थे सोशल मीडिया में, वो भी ये कह रहे हैं कि गलत फैसला हो गया, काफी नुकसान होगा। और भारतीय जनता पार्टी तो आपको छोड़ेगी नहीं, वो तो आपको हिंदू विरोधी, राम विरोधी, राम मंदिर विरोधी, रामचरित मानस विरोधी, ये तो सनातन विरोधी टैग आपने खुद अपने माथे पे चिपकाया है। इस फैसले से, इस फैसले से बचा जा सकता था। Congress पार्टी को कोई ऑफिशियल बयान ना देकर वो ये कहते कि हम बिजी हैं, नहीं आ सकते, वो भारत जोड़ो न्याय यात्रा में Congress पार्टी बिजी है, लेकिन हम अपने कुछ नुमाइंदों को भेज सकते हैं, इतना ही करना था। लेकिन विनाश काले विपरीत बुद्धि, जब मती मारी जाती है तब आप इस तरह का काम करते हैं।
जी, अब बात करते हैं कैश फॉर क्वेरी मामले में आई बड़ी अपडेट की। Mahua Moitra की परेशानी अब बढ़ सकती है, क्योंकि CBI ने उनके खिलाफ FIR दर्ज करने की तैयारी कर ली है। इसी कड़ी में CBI ने मोइत्रा के खिलाफ ethics committee की रिपोर्ट हासिल करने के लिए लोकसभा सचिवालय से संपर्क साधा है। लोकपाल के निर्देशों के बाद से ही CBI पहले से ही मामले की जांच कर रही है और जल्द बड़ा एक्शन लेने की तैयारी भी की जा रही है। क्या जल्द FIR दर्ज होगा मोइत्रा के खिलाफ?
देखिए, CBI ethics committee से उनके रिपोर्ट को मांग रही है तो वो आरती उतारने के लिए तो नहीं। इसका मतलब है एक CBI ने तय कर लिया कि FIR दर्ज किया जाएगा। mahua moitra के होश ठिकाने आ गए होंगे आप। ये अकड़, दम्भ, अहंकार, जिस हिसाब से वो, जिस तेवर से वो बातचीत करती थी, और किनके सहारे? ये लल्लू पंजू पत्रकारों के सहारे, ये जो फ्रीडम ऑफ स्पीच ब्रिगेड है उसके सहारे, ये जॉर्ज सोरोस के पैसे पे पलने वाले उन दलालों के सहारे। कहां गया कोई? अब, अब कोई आवाज उठा रहा है? आज खबर भी आई, कहीं छोटी सी जगह पे डाल दी गई। आपसे गलतियां हुई है, आपने एक्सेप्ट कर लिया है, CBI FIR भी करेगी, लेकिन अभी तो FIR, अभी तो जेल भी जाना पड़ेगा। mahua moitra अपने अहंकार, अपने घमंड की वजह से सदस्यता गई, घर भी गया, अब जेल जाना होगा। कोई तृणमूल वाले बचाने नहीं आ रहे हैं। उस समय जब मामला पीक पे था तो कई सारे लोगों ने कुछ कुछ बयान दे करके कन्नी काट लिया, लेकिन अब जब CBI जेल पकड़ के लेके जाएगी कोई काम नहीं आने वाला है। इसलिए आदमी किस तरह की भाषा का इस्तेमाल करता है उस पे उनको ध्यान देना चाहिए।
बिल्कुल। अब बात आज की आखिरी खबर की। uddhav thackerey को बड़ा झटका लगा है। विधानसभा स्पीकर राहुल नार्वेकर ने Shinde गुट के सदस्यों को अयोग्य करार दिए जाने वाली मांग को खारिज कर दिया है। इस फैसले के बाद eknath shinde Maharashtra के मुख्यमंत्री बने रहेंगे। uddhav thackerey ने फैसले पर नाखुशी जताई है। उन्होंने इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान किया है। साथ ही uddhav thackerey ने कहा है कि विधानसभा अध्यक्ष का ये फैसला लोकतंत्र की हत्या है। uddhav thackerey कह रहे हैं कि वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, कोई फायदा होगा क्या?
देखिए, ये विपक्षी पार्टियां खासकर इंडिया गठबंधन वाले, ये हर सप्ताह में तीन बार चार बार हिंदुस्तान की democracy को मार देते हैं। कितनी बार मारोगे भाई? आपके पास पचपन विधायक थे, कितने बचे हैं आपके पास? बीस भी नहीं बचे। बाकी लोगों ने तय कर लिया कि आप उनके नेता नहीं हैं, एक्सेप्ट it. यही तो democracy है। बस इसलिए कि आपके नाम के पीछे ठाकरे लगा हुआ है तो आपकी पार्टी के ऊपर आपकी बपौती हो गई, ये होता नहीं है। कानून ऐसा नहीं अलाउ करता है।
तो जो फैसला हुआ है, राहुल नार्वेकर साहब खुद एक वकील हैं, लॉ के बड़े जानकार हैं, क्या डिटेल फैसला सुनाया है, हर चीज का व्याख्या करते हुए फैसला सुनाया गया है। अब इस फैसले को लेकर के सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट में क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट में कोई फायदा नहीं होना है। कारण, सुप्रीम कोर्ट ने पिछले फैसले में ही कह दिया कि कोई विधायक वो डिस्क्वालीफाई होगा या नहीं होगा, ये डिसीजन कोर्ट नहीं कर सकता, अदालत में इसका फैसला नहीं हो सकता। उसके लिए संवैधानिक संस्था बनी हुई है, वो स्पीकर का ही काम है। तो आप सुप्रीम कोर्ट जाइए, हाई कोर्ट जाइए, नहीं यहाँ मन लग रहा है, यूएन चले जाइए, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस चले जाइए, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, कोई फायदा नहीं होने वाला। घाटा तो साफ-साफ नजर आ रहा है कि खबर ये आ रही है कि Congress पार्टी ने बाकायदा इन्फॉर्म कर दिया है कि भाई साहब आपके पास ना पार्टी का सिंबल है, ना नाम है, ना कुछ है, ये जो 23 सीट मांग रहे हो जरा भाव डाउन करो। ये मुसीबत uddhav thackerey की आ रही है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरें और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV। हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।